गाजा में इस्रायल और हमास की हिंसक लड AH अब और खतर्नाक होती जा रही हैं अब तक अलग अलग हमले करने वाले फिलस्तिनी प्रतिरोध अब एक होकर इस्रायली बलो पर रहावी हैं गाजा के हर कोने से हमास लड़ा के इस्राइली फौश पर आग बरसा रहे हैं इस्राइली बलों के लिए गाजा में हर एक कदम पर मौत का साया मंडरा रहा है दक्षडी गाजा के खान यूनिस्स और रफा शहर जंगी मैदान के नए खाड़ा बने हुए हैं यहा इस्राइल के गाजा उपरेशन को विफल करने के लिए प्रतिरोत के लड़ाके खतरनाक से खतरनाक हथियारों का इस्तमाल कर रहे हैं हमास के गाजा में फिर से सक्रिय होने से इस्राइल की मुश्किले एक बार फिर से बढ़ गई हैं बावजुद इसके इस्राइल का सैन न अपरेशन गाजा में जारी है आईडियाप जमीन और हवाई दोनों हमले कर लड़ाकों का सामना कर रहा है वही गाजा की हिफाज़त में लड़ रहे हमास लड़ा के छिप कर गुरिल्ला वार लड़ रहे हैं जहां वे इसराइली बलो पर कहर बन कर तूट रहे हैं यही लड़ी में एक बार फिर हमास लड़ाकों ने मिलकर किये जोरदार हमले में इसराइल को बहुत बड़ा जटका दिया है अलकुट्स ब्रिगेड ने अपने हालिया हमले का एक फुटेच जारी किया है इसमें देखा जा सकता है कि उसके लड़ाके अलकसम ब्रिगेड के साथ मिलकर जबर्दस तरीके से इस्राइली फौच पर हमला करते हैं ब्रिगेट के जॉइंट आप्रेशन में ये हमला दक्षिड गाजा के रफा शहर के पश्चिम में तेल अल सुल्तान पडोस में एक इस्राइली टैंक पर किया गया इस दोरान एकी वार में इस्राइल का बक्तर बंद टैंक जबर्दस धमाके से आग का गुला बन गया इसके अलावा अलकुट्स ने दावा किया कि उसके लड़ाकों और अलकस्सम ने अबू अयाश के जंक्षन पर एक टैंक जैसा मरकवा पॉस्ब को भी निशाना बना कर तबाह किया इस खतरनाक हमले का एक वीडियो भी जारी हुआ है इसमें लड़ाकों के बारूद हथियार ले जाते हुए देखा जा सकता है फुटेज में दिखाया गया है कि दो इसराइली टैंक को बेहद नस्दीक से उड़ाने की तयारी करते हैं बारूदी हथियार को तैनात करने के बाद दोनों लड़ाकों में इसराइली टैंक को उड़ाने के लिए बटन दबाने की होड देखी गए वीडियो में देखा जा सकता है कि दोनों लड़ाके एक दूसरे को ये कहते हुए सुने जा सकते हैं कि हम बटन दबाएंगे हाला कि आखिर में दोनों 60 बटन दबाने के लिए सहमत हो जाते हैं गाजा में प्रतिरोधी गुटों के भी जॉइंट ऑपरेशन अब अहम बात हो गई है जिसके चलते इसराइली फॉज की मुश्किले सातवे आसमान पर पहुँच गई है तो वहीं हमास के लड़ाके मिलकर ऑपरेशन चलाने से इसराइल के खिलाफ हमलों की धार मिली है माना जाता है कि हमास के रिस नय पहतरे को भापने में इसराइल से बड़ी चूक हो गई है जिसका खाम्याजा उसे गाजा युद्ध में अपने इसराइली फॉज के लगातार खोने से उठाना पड़ रहा है वहीं हमास की सबसे खूखार मिलिटरी विंग अलकसम ब्रिगेड ने भी इसराइली बलों के उबलते जोश को ठंडा कर दिया भीशण हमलों से दहल रहे गाजा में अलकसम ब्रिगेड इसराइली बलों पर कहर बन कर बरसी है एक बार फिर इसकी एक खौफनाक तस्वीर देखने मिली है ब्लास्ट से धूधू कर जलने लगा गाजा और इसराइली बलों के बीच खड़ी अलकसम ब्रिगेड ने सिर्फ यही नहीं तहल का मचाया समूह ने दावा किया कि लड़ाकों ने अपने हमलों की गून से इसराइली राजधानी तेलवीव को हिला देने का दमखम रखा ब्रिगेड ने इसराइली कारवाई का मूतोड जवाब देते हुए तेलवीव और उनके उपनगरों पर दो M90 रॉकेट से बंबारी किया और तैनात करते हैं इसके बाद टाइमर सेट कर एक साथ दोनों रॉकेट्स को इसराइल की और भेदते हुए दिखाया जाता है झाल